तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल PETS PARADISE में। तो आज हम आपके लिए एक वीडियो लेके आए हैं जो कि बहुत ही ज़्यादा रिक्वेस्ट करने के बाद हम लोग ने बनाया है और आशा करता हूँ कि आप लोग को पसंद आएगा। तो देखते रहिए वीडियो। और आज की जो ये वीडियो है हमारे Breeder भाई लोग के लिए है, खास करके Breeder भाई लोग के लिए और हमारे जो वैसे हैं दोस्त जो कि जिनके पास फीमेल है और वो सोच रहे हैं ब्रीडिंग का आगे, तो उनके लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होगा। तो आप ये जो देख रहे हैं स्क्रीन में, ये जो डॉग देख रहे हैं, ये भी एक फ़ीमेल है और प्रेग्नेंट है, 21 डेज़ में पपी दे देगी। तो मैं आपके पास ये बात बताने जा रहा हूँ इसके बारे में कुछ ऐसे चीज़ जो कि आप प्रेग्नेंट फ़ीमेल को किस तरह से केयर कर सकते हैं उसकी प्रेगनेंसी के टाइम में और क्या-क्या खाना दे सकते हैं, टोटल चीज़ मैं बताऊंगा आपको इस वीडियो में। तो जी हाँ दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि प्रेगनेंसी के समय में फ़ीमेल का खास करके ध्यान देना चाहिए और क्योंकि उन लोगों ने बच्चे को कैरी किया रहता है तो उनको काफ़ी ज़्यादा न्यूट्रिशन चाहिए, मल्टीविटामिन कैल्शियम चाहिए, जो कि उनके लिए बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और पपी के भी बहुत ज़्यादा अच्छा है। तो मैं बता दूं आपको कि आप लोग जो आप होममेड फूड देते हैं वो तो सही है ही, पर फिर भी आप कोशिश करें कि बहुत ज़्यादा जो है इनको न्यूट्रिशन की ज़रूरत पड़ती है तो आप इसे मल्टीविटामिन कैल्शियम ज़रूर दें। जैसे कि अभी आप लोग देख रहे हैं इसको जिंकोविट नाम का एक सिरप है वो पिलाया जा रहा है, जिंकोविट, जो कि बहुत ही कॉमन है, आप लोग जानते होंगे जो डॉग पालते हैं। तो जिंकोविट से होता क्या है ना कि इसमें मल्टीविटामिन बहुत ही ज़्यादा होता है जो कि डॉग को अच्छा होता है और ये न्यूट्रिशन के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और ये हमारे हाथ में अभी न्यूट्रिच है, न्यूट्रिच टैबलेट, ये भी बहुत ज़्यादा ही फेमस कंपनी है, आप देख सकते हैं, और इसकी भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है डॉग को। तो न्यूट्रिशन दोनों ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मल्टीविटामिन, कैल्शियम, न्यूट्रिशन सब कुछ इम्पोर्टेंट है। तो इसलिए हम आपको ये बताना चाहते हैं इस वीडियो के ज़रिए कि आप लोग कोई सा भी डॉग रखें, कैसा भी डॉग रखें, लेकिन मल्टीविटामिन कैल्शियम प्रॉपर दे और ख़ास करके फ़ीमेल को तब दे जबकि वो प्रेगनेंसी का टाइम हो और इसमें कतराए ना। हम आपको बता दें कि फ़ीमेल को खाने में भी जो है ना, एग दे सकते हैं आप और फिर आप चिकन दे सकते हैं। कोई ज़रूरत नहीं है कि आप उसे डॉग फूड ही, डॉग फूड नहीं देंगे भी तो चलेगा, या जो एफर्ट कर पाते हैं वो भी देंगे तो चलेगा। पर आपको यहाँ पे मैं दिखा रहा हूँ कि देखिए ये जो फीमेल है वो जब प्रेग्नेंट होती है तो उसके कुछ दिन बाद, जैसे कि ये 21 दिन में बच्चे देने वाली है, तो आप देख सकते हैं साफ साफ इसके निपल्स देख सकते हैं आ गए हैं और आप इसको देख सकते हैं कितने ज़्यादा सुस्त हो गई है हल्की।
जी हाँ दोस्तों, बदलाव तो ज़रूर आता है प्रेगनेंसी के बाद इनमें। और जैसा कि आप लोग को मैंने दिखाया थोड़ी देर पहले, और अभी भी देख सकते हैं आपकी निपल साफ-साफ दिखने लगते हैं और मिल्क आना शुरू हो जाता है उसमें, जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। दोस्तों जितना हो सके उतना ज़्यादा केयर कीजिए फीमेल को प्रेगनेंसी टाइम में। डाइट अच्छा दीजिए, उसको चिकन दीजिए, अंडा दीजिए। अगर आपको नहीं हो पाता है डॉग फूड एफर्ट तो आप दे सकते हैं। डॉग फूड भी ज़रूर दे, अच्छा डॉग फूड दे ताकि इनका ग्रोथ ज़्यादा अच्छा हो, बच्चे का भी ग्रोथ अच्छा हो। बच्चे देने के बाद भी अच्छे से केयर करें क्योंकि बहुत वीक हो जाती है उस समय फीमेल। तो मैं आपको फिर से दिखा दूँ, ये जो जिंकोविट के बारे में आपको बता रहा था, ये अगर आपको नहीं मिलता है कोई डॉग का सिरप तो फिर आप यूज़ कर सकते हैं, पर फिर भी ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा है और बहुत ही रिज़ल्ट इसके अच्छे हैं। न्यूट्रिच भी जो है ये टैबलेट है, ये, ये मैंने लिया हुआ है, इसमें सात टैबलेट हैं एक डिब्बे में और बहुत ही ज़्यादा सही है, बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। आप यूज़ करें, ज़रूर करें। मैं आपको कहता हूँ कि मैं आपसे वादा करता हूँ कि ये बहुत ही ज़्यादा आपको हेल्प करेगा, आपको ग्रोथ दिखने लगेगा। तो इसी के साथ साथ वीडियो का एंड होता है और हमारे चैनल पर जो नए हैं सब्सक्राइब करें चैनल को, लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें बहुत ज़्यादा, ताकि सबके पास ये वीडियो पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करेंगे तो हमें सपोर्ट मिलेगा और हम डेली आपके लिए नया नया टॉपिक लेते आएंगे। और इसी के साथ साथ वंदे मातरम, जय हिंद, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।